हालो नमस्कार दोस्तों मैं को स्लेंशिंग समझ सम्मानिच छात्षात्राओं का आपके अपने यूट्यीब चैनल पर हार्दिश्वागत वाविदंदन करता हूं आज हम जीव ज्यान पाठ्योजना के अंतरगत कच्छा आठ के प्रकड़ सूच म जीव अर्थात माइक्रो आर्गेनिजम पर चर्चा करेंगे पाठ्योजना त्यार करते समय मिड में जैसे आप यहां देख रहे हैं यहां पर आपको पाठ्योजना लिखना होगा यहां पर जो भी पाठ्योजना का क्रमांग होगा उसको लिखेंगे विशय उप विशय प्रकरण और दिनांग जिस भी दिन आप टीचिंग करेंगे तो उस दिन आप यहां पर डेट मेंशन करेंगे जिस विद्याले में प्रेक्टिस टीचिंग कर रहे होगी उस विद्या लेसन प्लान जब बनाते हैं वहाँ पर भी इसको लिखना होता है इसके बाद हमारे आखिर इस टापिक को पढ़ाने के बाद आखिर कौन-कौन से हमारे जो एम्स हैं वो पूरे होंगे अब्जेक्टिव्स पूरे होंगे तो जैसे सबसे पहला ग्यानात्मकुद्धिश क्या पूरा होगा कि जो चात्र हैं सूच distractions जीवों का प्रत्यासमर कर सकेंगे तो आखिर जब प्रत्यासमर कर सकेंगे तो यह क्या है जब इस टापिक को पढ़ाएं गी इसके अलामा जो understanding objectives हैं, उसको भी लिखना होगा, बुढ़ात्मक उद्देश की चात्र सूच जीवाड विशाड तथाव सहवालों की व्याख्या कर सकेंगे, चात्र जीवाड विशाड में अंतर इसपस्ट कर सकेंगे, उसी प्रकार से विश्लेश लात्मक उद्देश की चात्र कवक का सुद्ध चित्र कर सकेंगे, इसके अलामा जो है चात्र जीवाड विशाड का सोच ने चड़ कर सकेंगे, जो टीलम के लिए यहां बात की जा रही है, तो जीवाड या कवक का बना हुआ एक जो चार्ट है, वहाँ पर आप लगाएंगे, वो यहां लिखना भी हुआ, कि कि चात्र विभिन प्रकार की बीमारियों, जैसे हैजा, टाइफाइड, छैरोफ, टीबी, टीवर्कलोसिस तथा सर्दी जुखाम से आउगत हैं, अब खासकर इस टॉपिक को डेवलप कराने के लिए, इस पार्ट का विकास करने के लिए, हमें प्रस्तामना प्रस्शन बना पूछेगा, वो लिखेंगे यहाँ पर, जो हम एक्सपेक्ट करते हैं कि बच्चा स्टुडेंट जो है आंसर देगा, तो यहाँ है कि सरीर को उर्जा देने के लिए हम भोजन करते हैं, दूसरा है खाने में हम क्या क्या खाते हैं, खाने में हम दाल, सबजी, चाव, लोटी जा दिखाते हैं, अगला है यदि खाने को हम दो दिन तक रख दें, तो क्या हो जाएगा, तो खाने को दो दिन हम रख दें, तो खाना क्या हो जाएगा, खराब हो जाएगा, तो यह बच्चा आंसर देगा, अब फिर उसके बाद आंसर आएगा, कि आखिर जो खाना है किस क खराब होता है तो यह समस्यात्मक्स बच्चा अंसर दे भी सकता है कि सर्फ अफूदी लग जाएगी यह हो जाएगा वह जाएगा तो हम स्टेट्मेंट आप दाएम क्यों कि हमें टॉपिक क्या पढ़ाना है सूचन जीव तो छात्रों आज हम सूचन जीवों जैसे जिवार विशार तुथा कवक इत्याद के बारे में अध्यान करेंगे बिल्कुल आप बोल देंगे इस पस्टिशी रूप से इसके बाद हमारा जो है प्रजेंटेशन होगा प्रजेंटेशन के अंतरगर जैसे आपको पता है कि यहां प्रसुतिकर लिखेंगे कितने आप पढ़ा पाएंगे 35 मिनट में 45 मिनट में तो यहां जिसे दो टॉपिक लिए गए हैं कि सोच जीवों द्वारा उत्पन रूप और संक्रमन की प्रक्रिया यह दो टॉपिक जो है पॉइंट्स किलियर होंगे इस पूरे 45 मिनट में 35 मिनट में इसके बाद जैसे य एक दो पूछेंगे कि हमें पाठ का विगास भी करना है बच्चों को सिर्फ सुनते ही नहीं रहना है बच्चों को बीच बीच में हमें कोश्टन भी पूछना है जिसे बोलते हैं पाठ का विगास करना तो यहां पहला प्रसंट जो पूछा जा रहा है कि जब हम गंदगी म उत्पन जो रोग हैं उसका इस्पस्ट्री कड़ देना है जिसे यहां पर दिया है छाता धापगा कथन तो यह इस्पस्ट्री कड़ भी हुआ explanation जिसे बोल सकते हैं तो clarification भी कह सकते हैं कि सूछम जीव सर्व्यापी हैं तथा जीव धायों के जीवन को प्रहावित करते हैं सूछम जीव मनुस्यों कुछ जन्तूं तथा पधों में रोग उत्पन करते हैं जैसे हैजा जीवाड़ों द्वारा फैलता है सर्दी जुखाम विशार जनित हैं तो इस प्रकार सूछम जीवों द्वारा उत्पन रोग को हमने इस्पस्ट कर दिया बताया कि कौन कौन सा रोग किस किस के द्वारा होता है किस माइक्रो अडिलिजु के द्वारा होता है अब हम दूसरे टीचिंग पॉइंट की बात करेंगे जिसा यहां सामने दिया है कि संक्रमन की प्रक्रिया तो इससे संबंदित हम दो प्रशन पूछेंगे तो यहां पर जैसे आपने देख रहा है कि बच्चा कहेगा कालरा टीवी सर्दी जुखाम इत्यादी अब हम फिर उसके बाद फिर प्रस्म पूछेंगे कि सर्दी जुखाम किसे फैलता है तो बच्चा कहेगा सर्दी जुखाम जो है रोगी के संपर्क में आने से फैलता है तो अब यह पर हम इस पस्टी कर देंगे आखिर इसकी संक्रमन प्रक्रिया क्या है क्यों फैलता है तो यहां पर यह देंगे कि दूसरी जल द्वारा तथा रोगी वेक्ट के संपर्ग में आने से सूच मजीव सौस्थ वेक्ट में वायू जल तथा भोजन द्वारा फैलते हैं तो यह हमन में हमने बता दिया अब इसके बाद हमारा जो है स्यामपट सारांस आएगा और कि जो हमें लगता है कि blackboard पर ये चीजे entry करनी चाहिए उन चीजों को हम यहाँ पर लिखकर आपको जिसे लिखा हुआ है वैसे ही लिखेंगे इस प्रकार सा आप ब्लैक चार्ट पेपर लेंगे और उसे भी वाइट स्पार्कल पर यहाँ पर जो भी इंट्रीज हैं वो सब लिखेंगे जैसे जो जो लगता है कि आप यह main पेंट पॉइंट से टॉपिक के उनको लिखेंगे जेसे यहाँ पर यह ब्लैक बोड पर सारी इंट्रीज आपको करनी ही होगी और यहाँ पर सूच अधियू क्या होता उसके बारे में लिखना होगा इसके रामा सूच अधियू जीवदोरा संक्रमण कैसे होता है यह भी आ देख भी दर हैं कि छात्रा ध्यापक या छात्रा ध्यापका छात्रों को स्यामपटकार लिखने को कहेगी वा कच्छा में स्वयम घूंग घूंग कर निछड करेगी एवन छात्रों के समस्या का समाधान भी करेगे इस प्रकार से जो step by step lesson planning की है हम उस पर बात कर रहे हैं और वही करार है कि blackboard summary के बाद writing and supervision work और उसके बाद जो है recathletary question अर्थात पुंद्रावित्य प्रश्ण भी आएंगे पुंद्रावित्य प्रश्ण जैसे आपके सामने यहाँ पर दिया हुआ पहला पुंद्रावित्य प्रश्ण इसलिए भी पूछे जाते हैं क्योंकि जो हमने 45 minutes में जो teaching की है उसका impact बच्चों पर कितना पढ़ा है वो assessment है तो यहाँ पर जो हमने पढ़ा है उसी संबनित ज दिये हुए हैं तो उनको पुना फिर बच्चों से पूछेंगे और उसका answer भी जाने का प्रयास करेंगी जिससे यह जान सके कि बच्चों को जो हमने पढ़ाया है वो कितना बच्चों को याद हो सका है इसके बाद हम अगले दिन के लिए बच्चों को कुछ काम देते हैं अखिर ग्रहकार जिसे home assignment भी बोलते हैं तो home assignment में जैसा आप देख रहे हैं यहां पर कि 5-6 question दिये गए हैं अगले दिन बच्चों को वो कारी करने के लिए काल तक करके लाएं तो उसको आप देख रहे हैं पहला question एसे type भी हो सकता है फिलिंदा blanks भी हो सकता है आपका यहा तो यहां पर देख रहे हैं यह जो है चार question इसमें दिये गए हैं और यह अगले दिन करके लाने के लिए 6-6 से कहा जाता हैं अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो subscribe अवश्य कर लें अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो like, share जरूर करें वा बेल आइको कर दो